नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास redmi note 11 है या फिर Note 11 Pro है तो यहाँ पे आप कॉल फॉरवर्ड कैसे कर सकते हैं किसी दूसरे नंबर पे। तो कॉल फॉरवर्ड करने के लिए आप यहाँ पे चले जाएंगे डायलर पे और यहाँ पे थ्री डॉट पे जाएंगे और सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे कॉल फॉरवर्ड सेटिंग है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे दो ऑप्शन है, वॉइस कॉल फॉरवर्ड करनी है या फिर वीडियो कॉल। तो मैं वॉइस कॉल पे क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे वेट कर लेंगे। यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। एक तो होता है ऑलवेज फॉरवर्ड, इसका मतलब होता है कि आपका जो भी कॉल आएगा, जैसा भी आपका हर कॉल किसी दूसरे नंबर पे फॉरवर्ड होगा। When busy का मतलब होता है जब आप बिज़ी होते हैं कॉलिंग पे तो कोई किसी का कॉल आता है तो वो दूसरे नंबर पे जाता है। When unanswered का मतलब होता है कि जब आप यहाँ पे फ़ोन नहीं उठाते हैं तो दोबारा जब कॉल आएगी तो वो किसी और नंबर पे जाएगी। अनरीचेबल का तो ये कंपनी का नंबर होता है जिससे आपको मैसेज रिसीव होता है कि आपका फ़ोन अनरीचेबल जा रहा है। तो यहाँ पे आप अपना नंबर डाल देंगे ताकि आप आउट ऑफ स्टेशन हैं या फिर आउट ऑफ नेटवर्क हैं तो डायरेक्ट आपके दूसरे नंबर पे आ, कॉल चली जाए। तो ये कंपनी का नंबर हटा के आप अपना पर्सनल नंबर डाल देंगे, ठीक है। और इसके बाद आप अपडेट पे क्लिक कर देंगे और वेट कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि यहाँ पे अनरीचेबल पे मेरा ये वाला नंबर अपडेट हो चुका है, कंपनी का नंबर हट चुका है, यानी कि जब भी मेरा फ़ोन आउट ऑफ नेटवर्क रहेगा तो इस नंबर पे कॉल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप अपना नंबर अपडेट कर लीजिएगा और बाकी आपको इन ऑप्शंस में से कोई चूज़ करना है तो आप वहाँ से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।